काव्य पाठ साहित्य के फलक पर कृप्या चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवादू नमस्कार मैं राजकुमार सिंग सुधी जनो मैं एक गीत लेकर आया हूँ डॉक्टर राधेश्याम बंधू का एक नौगीत कभी डॉक्टर राधेश्याम बंधू आजकल कश्मीर में बर्फ भी गिर रही है और आतंकी बारोद भी बरस रही है और इसमें गरीब आदमी पिस रहा है अब सवाल उठता है कि आखिर ऐसे कब तक चलेगा ऐसे में आप क्या सोचते हैं और नौगीत कार क्या सोचता है तो आईए देखें एक नौगीत और विचार करें शिशक है शब्दों के कंधों पर बर्फ का जमाओ कैसे चल पाएगी कागज की नाओ कैसर की क्यारी में बारोदी शोर कान अफूसी करतें बादल मुह जोर कुहरे की साजस से उजड रहेगा शब्दों के कंधों पर बर्फ का जमाओ कैसे चल पाएगी कागज की नाओ मौसम है आवारा हवा भी खिलाफ मौसम है आवारा हवा भी खिलाफ किरने भी सोई है ओड कर लिहाफ सठियाए सूरज के ठंडे प्रस्ताओ कैसे चल पाएगी कागज की नाओ कैसे चल पाएगी कागज की नाओ बस्ती को धमकाती आतं की धूप यौ अन को बहकाता सिक्कों का रूप ठिठुरी चौपालों में उंगते अलाओ कैसे चल पाएगी कागज की नाओ कैसे चल पाएगी कागज की नाओ जुग्गी के हिस्से की धूप का सवाल कौन हल करेगा बनसत्य की मिशाल जुग्गी के हिस्से की धूप का सवाल कौन हल करेगा बनसत्य की मशाल संसे के शिविरों में धुंद का पड़ाओ कैसे चल पाएगी कागज की नाओ शब्दों के कंधों पर बर्फ का जमाओ कैसे चल पाएगी कागज की नाओ शब्दों के कंधों पर बर्फ का जमाओ बहुत बहुत धन्यवाद कृपिया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद